नए संकल्प लेना उन्हें पुरा करने और पुरा करने के लिए जी जान से जुड़ जाना युवां की स्वाभाविक प्रवुत्ती होती है भाजपा युवा आकांशाओं और युवा सपनों को समझती है ये इस बजेट में भी स्पस्ट रुप से दिखता है इस बजेट में स्टार्ट अप्स के लिए टैक्स बेनिफिट को आगे बढ़ाया गया है युवा इनोवेशन रिसर्प एंड डवलप्मेंट को लेकर जितने भी प्रावधान इस बजेट में किये गए हैं वो युवाओं को इनोवेट करने के लिए प्रोच्छाहित करेंगे मैंने खेती में जिस ड्राउन टेक्नोलोजी की पहले चर्चा की वो भी एग्री टैक्स स्टार्ट अप्स को प्रोच्छान देगा डिपेंस के छेत्र में स्टार्ट अप्स हो या फिर डिजिटल करंसे जैसे प्रावधानों से फिंटेक्स से जुड़े स्टार्ट अप ये युवाओं के लिए अनंत संभावनाय बनाने वाले हैं और स्टार्ट अप की विशेस्ता हैं स्टार्ट अप जॉब क्रियेटर भी होते हैं साथियों युवाओं को सिक्षा और स्कील के बहतर आउसर देने के लिए बीते सालों में टेक्नोलोजी का दाइरा निरंतर बढ़ाया गया है इस बजेट में इसको विस्तार देते हुए पहली पहली डिजिटल युनिवर्सिटी बनाने का फैसला किया गया है इसे गरीब के गरीब बच्चों को भी अपनी रोजी रोटी कमाते हुए भी अगर इस युनिवर्सिटी से कोई छोटे मोटे कोर्सिज करने हैं तो वो आराम से कर लेगा और उसको क्वालिटी एंजुकेशन उप्रप्द होगा सरकार ने इस बार के बजेट में स्पोर्ट को भी बहुत तवज्जु दिये हैं और काफी वृद्धी की है और हम यह न भूलें कि स्पोर्ट के छेत्र में अधिक्तम हमारे किसान के बच्चे ही आते हैं किसान के परिवार की ही वह आन बान शाम बन रहे हैं खेलो एंडिया भियान के बजेट को भी बढाया गया है स्पोर्ट का बजेट पिछले साथ सालों में तीन गुना से भी जादा बड़ा है इसका भिलाप हमारे युवा साथियों को होगा